जम्मू-कश्मीर में जी20 सम्मेलन से पहले बारामुला जिले के मशहूर स्की-रिसॉर्ट गुलमर्ग में सैलानियों की आमद बढ़ गई है। दो महीने में यहां ढाई लाख से ज्यादा सैलानी पहुंच चुके हैं। घाटी में 22 मई से तीन दिनों तक जी20 देशों के टूरिज्म कार्य समूह का सम्मेलन होने वाला है। मार्च में गुलमर्ग में करीब एक लाख बीस हजार सैलानी पहुंचे, जबकि अप्रैल में इनकी संख्या बढ़कर एक लाख छत्तीस हजार से ज्यादा हो गई। गुलमर्ग में खासकर गोंडोला सैलानियों का मुख्य आकर्षण है। एशिया की सबसे ऊंची केबल कार में इस साल एक जनवरी से 17 मई तक करीब चार लाख लोग सवारी कर चुके हैं।
देखिए, लास्ट ईयर भी हमारा जो टूरिस्ट रश था वो बहुत ज़्यादा था। अनप्रेसिडेंटेड फिगर्स हमने रिसीव किए लास्ट ईयर टूरिस्ट्स के। गुलमर्ग गंडोला की आपने सुना होगा कि हंड्रेड करोड़ हमने टच किए सेल्स। गुलमर्ग गंडोला का नाम बजट स्पीच में भी आ गया। ये एक बहुत अच्छा फैक्टर है, बहुत एक पॉजिटिव फैक्टर है टूरिज्म इंडस्ट्री के लिए, ओवरऑल Jammu and Kashmir की इमेज के लिए।
गुलमर्ग डेवलपमेंट अथॉरिटी को उम्मीद है कि जी20 सम्मेलन का असर गुलमर्ग में टूरिज्म पर पड़ेगा। सम्मेलन के बाद सैलानियों की आमद और बढ़ेगी। गुलमर्ग आने वाले सैलानियों को ये जगह शानदार लग रही है। वे यहाँ की खूबसूरती और सुविधाओं के कायल हो रहे हैं।
गुलमर्ग तो बहुत बढ़िया है। रास्ते पर कश्मीर में जब से आए हैं सबसे बढ़िया रास्ता ये है। बाकी जगह थोड़ा परेशानी थी, मगर यहाँ तो बिल्कुल ठीक और बढ़िया है।
मुझे यहाँ पर बहुत मज़ा आ रहा है और गुलमर्ग एक अच्छा प्लेस है जहाँ पर आप रह सकते हो। आप एक दो दिन के लिए भी नहीं, तीन चार दिन के लिए भी एंजॉय कर सकते हो और ये बहुत बढ़िया प्लेस है और रोपवे में भी बहुत मज़ा आएगा।
फैमिली ट्रिप के लिए पिछले तीन चार दिनों से यहाँ रुका हुआ हूँ। काफ़ी खुशनुमा माहौल है यहाँ पे, एंजॉय कर रहे हैं फैमिली के साथ और काफ़ी ज़्यादा भीड़ है यहाँ पे। मेरे ख्याल से समर के लिए सबसे अच्छी जगह कश्मीर ही है।
जी20 का मुख्य कार्यक्रम श्रीनगर में होगा, लेकिन प्रतिनिधियों को गुलमर्ग की खूबसूरती से भी रूबरू कराया जा सकता है। लिहाजा स्की-रिसॉर्ट शहर को दुल्हन की तरह सजाया जा रहा है।